आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ झारखंड का फेमस स्ट्रीट फूड धुस्का, जिसे आलू की सब्जी या काले चने की सब्जी के साथ खाया जाता है। तो फिर स्टार्ट करते हैं Tasty Food with sangeeta में ये फूले फूले धुस्का बनाना। धुस्का बनाने के लिए मैंने एक कप चावल लिए हैं। आप कोई से भी चावल जो आपके पास हो वो ले सकते हैं। मैंने ये इडली वाले चावल लिए हैं। किसी भी बर्तन से मेज़रमेंट कीजिए, लेकिन सारी चीज़ें ऐसी ही रखनी है जैसे मैं बता रही हूँ। एक तिहाई कप मैंने इसमें ली है चना की दाल। अब इसमें जा रही है एक चौथाई कप उड़द की धुली हुई दाल। उड़द की दाल डालने से धुस्का बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अब इस बोल में मैं डाल रही हूँ पानी, और पानी डालने के बाद मैं इन्हें तीन चार बार अच्छी तरीके से रगड़ रगड़ कर धो लूँगी। तो अच्छे से मैं इस तरह धो रही हूँ। अब ये पानी काफ़ी गंदा हो गया, इसे आप हटा दें। अब ये दाल चावल मैंने पाँच छः बार धो लिए हैं अच्छी तरीके से। अब इस बोल में आप पानी डालें और इन्हें आप पानी में भीगने दें पाँच छः घंटे के लिए। आप चाहें तो इसे पूरी रात के लिए भी ढक के इस तरह पानी में रख सकते हैं। अब यहाँ पर पाँच छः घंटे बाद ये दाल चावल अच्छी तरीके से फूल चुके हैं। अब आपको ये पानी हटा देना है और इन्हें एक बार और धो लेना है। अब यहाँ पर दाल चावल से मैंने पानी निकाल दिया है और इन्हें आपको डालना है मिक्सी के जार में। तो एक बार में बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। और अब दाल चावल डालने के बाद दो हरी मिर्च मैं इसमें कट करके डाल रही हूँ और इसमें जा रही है अदरक। तीन इंच का अदरक का टुकड़ा लिया, ये कट करके डाल दिया है। और इसमें डालेंगे अब थोड़ा सा पानी, बहुत ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा सा डालना है और बहुत फाइन पेस्ट हमें इनका बना के तैयार करना है। अब यहाँ पर ये देखिए मैंने अच्छे से इन्हें पीस लिया है, एकदम बारीक पीसना है। थोड़ी ज़्यादा देर तक मिक्सी चलाएंगे तो हो जाएगा एकदम बारीक। ये देखिए एकदम बारीक पेस्ट है। अब इसे हम बोल में निकाल लेते हैं और इसी तरीके से सारे दाल चावल हमें पीस कर तैयार कर लेने हैं। एकदम बारीक पीसना है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। अब ये मैंने सारे दाल चावल पीस के तैयार कर लिए हैं और इसमें हम डाल देते हैं पानी। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, अभी थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे क्योंकि थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमने पहले भी पीस लिया है दाल चावल को, क्योंकि इसे हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी हमें ऐसी रखनी है, बहुत पतली कंसिस्टेंसी हमें नहीं चाहिए। तो अब एकदम ये परफेक्ट है बैटर। अब आपको क्या करना है, इसे कवर करके रख देना है दो से ढाई घंटे के लिए फर्मेंट होने के लिए, और तब तक हम आलू की सब्जी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर एक कुकर में मैंने टू टेबल स्पून ऑयल डाला है। जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें डालें आधा चम्मच ज़ीरा। ज़ीरा के तड़कने के बाद इसमें डालें एक चौथाई चम्मच हींग, दो इंच का अदरक का टुकड़ा जिसे घिस के ऐड किया है। अब इन सबको भून लेते हैं। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है। अब इसमें जा रहे हैं दो बारीक कटे हुए टमाटर। धुस्का के साथ ये आलू की सब्जी बहुत ही टेस्टी लगती है। अब इसमें जा रही हैं दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अच्छे से मिक्स करें इसे।
अब आपको इसमें डालना है नमक तो नमक आप स्वाद अनुसार डालें। आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर बहुत ही अच्छा आ जाएगा सब्ज़ी का। अब ये देखिए, नमक डालने से जो टमाटर हैं जल्दी सॉफ्ट हो जाएँगे। आप चाहें तो इसमें प्याज भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर ये सब्ज़ी बिना लहसुन प्याज के तैयार कर रही हूँ। आधा चम्मच इसमें डाला है हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो लाल मिर्च पाउडर आप इसमें थोड़ा और ज़्यादा डाल सकते हैं। अब यहाँ पर ये मसाले अच्छे से मिक्स कर लिए हैं और ये आप देख सकते हैं कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और मसाले भी अच्छी तरीके से पक चुके हैं। अब ये जो मसाला है इससे ऑयल सेपरेट हो रहा है, अच्छी तरह मसाला भुनकर तैयार हो चुका है। तो अब इसमें हम डालेंगे आलू। तो मैंने यहाँ पर ये तीन आलू लिए हैं जिन्हें थोड़े मोटे मोटे पीसेस में कट किया है। अब आलूओं को भी मसाले के साथ थोड़ी देर तक भूनेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम हाई रखा है। तो तीन चार मिनट तक इस तरीके से हम भून लेंगे मसाले के साथ। और इस तरीके से भूनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे पानी। अब मैंने इसमें एक गिलास पानी डाल दिया है। इसे अच्छे तरीके से मिक्स कीजिए और अब आप कुकर का ढक्कन बंद कीजिए और इसमें चार सीटी आने दें। और चार सीटी बाद आप गैस का फ्लेम ऑफ करें और प्रेशर ख़त्म होने के बाद आप कुकर को ओपन करें। अब यहाँ पर चार सीटी के बाद प्रेशर ख़त्म होने के बाद मैंने कुकर का ढक्कन ओपन किया है। ये सब्ज़ी अच्छी तरीके से बनके तैयार हो गई है, आलू एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब इसमें जा रहा है एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच आमचूर पाउडर और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब इसे अच्छे से मिक्स करना है और आलू को थोड़ा सा हम मैश कर देंगे इस तरीके से। अब ये धुस्का के साथ खाई जाने वाली आलू की सब्ज़ी तैयार हो गई है, एकदम परफेक्ट बनी है ये। धुस्का को झारखंड में आलू की सब्जी के साथ या फिर काले चने की सब्जी के साथ ही सर्व किया जाता है। अब इसे एक तरफ रख देते हैं और यहाँ पर दो ढाई घंटे बाद ये बैटर अच्छे से फर्मेंट हो चुका है। ये देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी भी एकदम परफेक्ट है। और अब इसमें जा रहे हैं कुछ मसाले। तो एक चम्मच डाला है इसमें धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच हींग, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च, आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को थोड़ा सा इस तरीके से क्रश करके डालेंगे। अजवाइन डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। आधा चम्मच इसमें जा रहा है ज़ीरा। अब ये मसाले इसमें अच्छे से आप मिक्स कर दीजिए। अगर बैटर अच्छी तरीके से फर्मेंट होगा तो धुस्का बहुत ही आसानी से तेल में फूल जाएँगे। अगर बैटर फर्मेंट नहीं होगा तो धुस्का नहीं फूलेंगे, इस बात का आप ध्यान रखें। और धुस्का के बैटर में इनो या बेकिंग सोडा वगैरह डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, वरना ये बहुत ज़्यादा ऑयल पी लेंगे और ऑयल में थोड़े फट भी जाएँगे। अब इसमें डाला है मैंने आधा चम्मच नमक और नमक को अच्छे से आप मिक्स कर दें। अब ये धुस्का का बैटर पूरी तरीके से तैयार है। तो अब हम धुस्का फ्राई कर लेते हैं। तो धुस्का को फ्राई करने के लिए ऑयल एकदम तेज़ गर्म चाहिए। तो यहाँ पर ये मैंने थोड़ा सा बैटर डाल के चेक किया है। ये देखिए ऑयल एकदम परफेक्ट है, बैटर बहुत जल्दी फूल कर ऊपर आ चुका है।
अगर ऑयल कम गर्म होगा तो धुस्का बहुत ज़्यादा ऑयल सोख लेंगे और अच्छी तरीके से फूलेंगे भी नहीं। तो ऑयल अच्छा गर्म चाहिए और गैस का फ्लेम हमें मीडियम चाहिए। अब ऑयल में मैं बैटर डाल रही हूँ। एक बड़े चम्मच में मैंने बैटर भरा है और आपको कढ़ाई में एक ही जगह पर इस तरीके से बैटर डालना है। बैटर को ज़्यादा हिलाना डुलाना नहीं है, एक ही जगह बैटर डालें, ये अपने आप फैल जाएगा। ये देखिए, और बैटर डालने के बाद तुरंत आपको इसके ऊपर ऑयल डालना इस तरह स्टार्ट कर देना है। इससे क्या होगा कि आपके धुस्का एकदम फूल जाएंगे। ये देखिए, गरम-गरम ऑयल डालने से धुस्का फूल रहे हैं। और अब इनको जिस तरह हम पूरी फ्राई करते हैं ना, थोड़ा दबा दबा कर, तो इस तरीके से कलची से आपको दबाना है। इससे ये बहुत ही अच्छे फूल जाते हैं। ये देखिए, सभी धुस्का फूल चुके हैं और अब इन्हें आप पलट दीजिए। कच्चे दाल चावल से बने हुए हैं ये धुस्का, तो इसलिए थोड़ा सा इनको सिकने में टाइम लगता है। अब मैंने सभी को पलट दिया है, ये आप देख सकते हैं अच्छे से ये फूल चुके हैं। तो अच्छे तरीके से हम इन्हें हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। अगर बैटर एकदम परफेक्ट फर्मेंट होगा तो इसी तरह फूले फूले धुस्का बनेंगे। अगर बैटर अच्छी तरीके से फर्मेंट नहीं होगा तो धुस्का नहीं फूलेंगे। अगर आपके धुस्का नहीं फूल रहे तो एक से डेढ़ घंटे के लिए फिर से बैटर को ढक के रख दें और फिर धुस्का बनाएं, धुस्का एकदम फूल जाएंगे। लेकिन उसमें बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर या इनो डालने की ज़रूरत नहीं है। अब ये धुस्का फ्राई हो गए हैं तो मैं इन्हें निकाल लेती हूँ और इसी तरीके से सारे धुस्का हमें फ्राई कर लेने हैं। अब धुस्का को हम गरम-गरम सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये धुस्का मैंने सर्व कर दिए हैं और साथ में रखी है मैंने आलू की टेस्टी सब्जी। अब यहाँ पर मैं एक पीस आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ कि धुस्का अंदर तक कैसे बने हैं। बहुत ही फूले फूले अच्छे धुस्का बने हैं। ये देखिए, पूरी की तरह एकदम फूले हैं, धुस्का एकदम परफेक्ट बने हैं। अगर आपको ये झारखंड का प्रसिद्ध नाश्ता पसंद आया तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले।